हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Dev Pharmacy के यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं डी फॉर्म फर्स्ट ईयर का एक सब्जेक्ट है ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, उसका चैप्टर नंबर फोर है Osseous system. तो इसके बारे में बात करेंगे। और दोस्तों, ये आपकी मैराथन क्लासेस हैं जो कि आपकी मतलब कुछ चैप्टर तक यूट्यूब पर प्रोवाइड की जाएंगी और जो स्टूडेंट Dev Pharmacy ऐप से ऐड होंगे उनको लाइव क्लासेस की इम्पॉर्टेंट जो क्लासेस होंगी उनको अपलोडिंग क्लास में प्रोवाइड की जाएगी और ये जो आपकी महा मैराथन क्लासेस हैं ये भी वहाँ पर प्रोवाइड की जाएंगी। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक Dev Pharmacy ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप Dev Pharmacy ऐप को डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद उसमें रजिस्टर कर लें। उसके बाद दोस्तों डी फॉर्म फर्स्ट ईयर का आप कोर्स परचेज़ कर सकते हैं। उसका ज़्यादा कोई प्राइस भी नहीं है। अगर आप मिडिल क्लास के भी हैं तब भी आप उस कोर्स को परचेज़ कर सकते हैं और अपनी स्टडी को हिंदी इंग्लिश मिक्स में कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों, जो भी नोट्स आपके रहेंगे टाइपिंग सिस्टम में रहेंगे, मल्टीपल चॉइस भी रहेंगे और उसके बाद दोस्तों आपकी बहुत ज़्यादा एग्ज़ाम तक हेल्प भी की जाएगी। तो इसमें दोस्तों आपका चैप्टर नंबर फोर है, जितनी भी आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग हेडिंग होंगी उनको कंप्लीट किया जाएगा बाय द स्ट्रक्चर, मतलब स्ट्रक्चर दिखा के पूरा आपका चैप्टर को कंप्लीट किया जाएगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए।
तो दोस्तों आपका चैप्टर है Osseous system. तो Osseous system क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे और इसमें जो भी स्टार्टिंग में डेफिनेशन होंगी, जो आपकी नॉलेज के लिए इम्पॉर्टेंट डेफिनेशंस होंगी, उनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं Osseous system में बोन के बारे में कि बोन क्या होती है, यानी जो हमारी बॉडी में हड्डी प्रेजेंट होती है इसी को बोन कहा जाता है। तो बोन क्या होती है? देखिए, बोन एक ऑर्गन होती है जो बहुत सी टिश्यू से मिलकर बनी होती है। बोन जो होती है हमारी बॉडी का एक पार्ट होती है जो बहुत से टिश्यू से मिलकर बनी होती है और जो एक साथ वर्क करती है। यानी हम जब बॉडी का मूवमेंट करते हैं तो बोन अपना यानी सहयोग करती हैं और उसके बाद अगर कोई भी वर्क करती हैं तो उसमें वह साथ देती हैं। और उसके बाद बोन को ओसियस भी कहा जाता है, यानी जो बोन का दूसरा नाम होता है उसको ओसियस नाम से भी जाना जाता है। और उसके बाद बोन का स्ट्रक्चर टिश्यू जैसे cartilage, dense connective tissue, epithelium tissue, adipose tissue और नर्वस टिश्यू से मिलकर तैयार करते हैं। यानी जो बोन का स्ट्रक्चर होता है, जो बोन होती है, जो वहाँ पर यानी जो बोन होती है उसमें कार्टिलेज, डेंस कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, कार्टिलेज टिश्यू होते हैं, एपिथेलियम टिश्यू भी प्रेजेंट होते हैं। तो इन सब टिश्यू से मिलकर बोन तैयार होती है, तो जिसको कहा जाता है दोस्तों बोन।
और उसके बाद बात करते हैं स्केलेटल सिस्टम। स्केलेटल सिस्टम क्या होता है दोस्तों? स्केलेटल सिस्टम होता है बोन और कार्टिलेज मिलकर Osseous system या स्केलेटन सिस्टम को बनाते हैं। तो आपका चैप्टर है Osseous system, यानी Osseous system किसे कहते हैं? बोन और कार्टिलेज को बना, यानी जब मिक्स करके एक जो सिस्टम बनाया जाता है उसको कहा जाता है Osseous system या स्केलेटल सिस्टम। और इसी में आपकी एक डेफिनेशन है यानी ऑस्टियोलॉजी। ऑस्टियोलॉजी क्या होती है? देखिए, बोन के स्ट्रक्चर की स्टडी करना, यानी इस चैप्टर में आप जितनी भी बोन्स होती हैं उनके स्ट्रक्चर के बारे में स्टडी करेंगे और उसके बाद डिसऑर्डर ऑफ यानी जॉइंट के बारे में स्टडी करेंगे, ट्रीटमेंट ऑफ बोन डिसऑर्डर की स्टडी करना, इसको सबको कहा जाता है ऑस्टियोलॉजी। यानी बोन के बारे में स्टडी करना, बोन के स्ट्रक्चर के बारे में स्टडी करना, इसको कहा जाता है ऑस्टियोलॉजी। तो दोस्तों आपने सबसे पहले देखा बोन क्या होता है, स्केलेटल सिस्टम क्या होता है, ऑस्टियोलॉजी क्या होता है, यानी बोन के स्ट्रक्चर की स्टडी करना या बोन के जो भी डिसऑर्डर होते हैं उनके ट्रीटमेंट के बारे में स्टडी करना, इसको कहा जाता है ऑस्टियोलॉजी। फिर बात करते हैं फंक्शन ऑफ स्केलेटन, यानी जो बोन होती है उसके क्या-क्या फंक्शन होते हैं हमारी बॉडी के अंदर। क्योंकि दोस्तों आपका ये वाला चैप्टर स्टार्ट हो रहा है तो आपको स्टार्टिंग से नॉलेज जब मिलेगी और आप लगातार अच्छे से पढ़ेंगे तो दोस्तों आपका पूरा चैप्टर प्रिपेयर हो जाएगा। और अगर आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड हैं तो उसके बाद वहाँ पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी और उस पीडीएफ को आप लगातार पढ़ते रहें और मेरी वीडियो को देखते रहें तो दोस्तों आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो जाएगी। तो इसमें क्या है, फंक्शन ऑफ स्केलेटन। तो स्केलेटन के क्या-क्या फंक्शन होते हैं, देखिए पहला होता है सपोर्ट, यानी बोन हमारी बॉडी के स्ट्रक्चर को सपोर्ट करने का वर्क करती है। यानी अगर हमारी बॉडी में बोन नहीं होगी तो जितना जो हमारा बॉडी होगा वह इतना जैसे आप वर्क नहीं कर पाएंगे, बॉडी का मूवमेंट नहीं कर पाएंगे। तो बोन जो होती हैं वह बॉडी को सपोर्ट करने का वर्क करती हैं और उसके बाद यह हमारी बॉडी का फ्रेमवर्क होती हैं, यानी जो आपकी बोन्स होती हैं यही हमारी बॉडी का फ्रेमवर्क होती हैं। और उसके बाद बात करते हैं सेकंड इनका फंक्शन है प्रोटेक्शन, यानी यह हमारी बॉडी के इंटरनल ऑर्गन को इंजरी से प्रोटेक्ट करने का वर्क करती हैं। जो हमारी बॉडी के इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं उनको इंजरी से प्रोटेक्ट करने का वर्क करती हैं। जो एक्सटर्नल, अ, जो आपके यानी ऑर्गन्स होते हैं उनको भी प्रोटेक्ट करने का वर्क करती हैं। और जे-, देखिए दोस्तों इसमें हमने एग्जाम्पल भी लिखे हैं जो बॉडी के अंदर इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं उसमें क्या-क्या है। देखिए जो क्रेनियल बोन होती है वह ब्रेन को प्रोटेक्ट करती है, यानी जो हमारा ब्रेन होता है उसको जो प्रोटेक्ट करने का वर्क करती है वह क्रेनियल बोन होती है। बाय चांस कभी कोई ट्रॉमा हो जाता है तो दोस्तों ये बोन जो होती हैं ये हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करती हैं। और उसके बाद जो रिब केज होता है, यानी रिब केज होता है वह हार्ट को और लंग को प्रोटेक्ट करने का वर्क करता है। यानी जो पसलियाँ होती हैं ये दोस्तों यानी बोन की बनी होती हैं, तो हार्ट और लंग्स को प्रोटेक्ट करने का वर्क करती हैं। तो दोस्तों जो यानी बोन होता है उसका प्रोटेक्शन का भी वर्क होता है। फिर बात करते हैं इसका जो मेन पॉइंट है यानी थर्ड वाला मूवमेंट, यानी हमारी बॉडी के मूवमेंट में भी यह बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं जो बोन होती हैं। और उसके बाद यानी बोन जो होती हैं ये स्टोरेज का भी वर्क करती हैं। इसमें बहुत से मिनरल्स यानी स्टोर होते हैं, यानी यानी पॉइंट नंबर फोर है, आप इसको लिख सकते हैं मिनरल स्टोरेज, यानी ये मिनरल को स्टोर करती हैं, ये कैल्शियम फास्फोरस को स्टोर करती हैं। जब हमारी बॉडी में मिनरल की डिमांड होती है तो बोन इसको रिलीज़ करने का भी वर्क करती हैं। यानी जो बोन होती है उसमें कैल्शियम फास्फोरस स्टोरेज होता है, यानी स्टोर होता है, और हमारी बॉडी में जब भी उसकी ज़रूरत होती है तो ये उसको रिलीज़ कर देती हैं। तो इस प्रकार ये मिनरल स्टोरेज का भी वर्क करती हैं। और ब्लड सेल प्रोडक्शन, यानी बोन के अंदर रेड बोन मेरो प्रेजेंट होता है। जो बोन होती है उसके अंदर जो होता है रेड बोन मेरो प्रेजेंट होता है। और रेड बोन मेरो का वर्क क्या होता है, यानी जो आपकी बॉडी के अंदर सेल्स प्रेजेंट होती हैं, वाइट ब्लड सेल और उसके बाद रेड ब्लड सेल और प्लेटलेट, तो बोन मेरो जो होता है उसका प्रोडक्शन करता है। तो बोन के अंदर रेड बोन मेरो प्रेजेंट होता है, जो रेड ब्लड सेल और वाइट ब्लड सेल प्लेटलेट का निर्माण करने में हेल्प करती हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से जो बोन है उसके आप सिंपल कुछ फंक्शन के बारे में नॉलेज ले सकते हैं। अगर कभी-कभी एग्जाम में अगर फंक्शन पूछे जाते हैं बोन के तो आप उसको डिफाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर बोन के टाइप के बारे में बात करते हैं कि हमारी बॉडी में किस टाइप की आपकी बोन प्रेजेंट होती हैं, उनके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों बोन हमारी बॉडी में कई प्रकार की प्रेजेंट होती हैं, लेकिन जो मेन बोन प्रेजेंट होती हैं उनके टाइप के बारे में बात करेंगे और आपको अच्छे से समझाएंगे और स्ट्रक्चर भी हम दिखाएंगे। तो दोस्तों हमारी बॉडी की बोन को फाइव टाइप में क्लासिफाइड किया गया है और कौन-कौन से क्लास हैं, एक तो हो गया लॉन्ग बोन, शॉर्ट बोन हो गया, फ्लैट बोन हो गया, इरेगुलर बोन हो गया और सिस्मॉइड बोन हो गया। तो दोस्तों ये आपके फाइव टाइप हैं, इनके बारे में आपको थोड़ी-थोड़ी सी नॉलेज लेनी है। तो दोस्तों पहला पॉइंट है लॉन्ग बोन क्या होती है। देखिए इस प्रकार की बोन की चौड़ाई से ज़्यादा लंबाई होती है, यानी ये जो बोन होती है ये लंबी होती है और चौड़ी कम होती हैं और ये हाथ पैरों में प्रेजेंट होती हैं। क्योंकि दोस्तों जो हमारा पैर होता है तो दोस्तों उसमें यानी जो यानी थाई होता है और उसके बाद उसमें जो फीमर हो गया और उसके बाद हैंड्स में टीबिया, फेबुला और जो अल्ना होता है, रेडियस होता है, ये बोन प्रेजेंट होती हैं। यानी हमारे हैंड्स और लेग्स में ये बोन्स प्रेजेंट होती हैं जो लॉन्ग बोन होती हैं।
और उसके बाद शॉर्ट बोन्स क्या होती हैं? शॉर्ट बोन्स हो गई आपकी, यानी इस प्रकार की बोन्स जो होती हैं लेंथ एंड विड्थ यानी लंबाई और चौड़ाई में इक्वल होती हैं, यानी ज़्यादा लंबी नहीं होती हैं और ज़्यादा चौड़ी नहीं होती हैं, शॉर्ट बोन होती हैं, इसीलिए इनको शॉर्ट बोन कहा गया। और उसके बाद देखिए दोस्तों ये कहाँ कहाँ प्रेजेंट होती हैं, ये एंकल और रिस्ट बोन यानी जो घुटने होते हैं उसमें घुटने में प्रेजेंट होती है। और तो दोस्तों उसके बाद आ गया फ्लैट बोन, यानी पॉइंट नंबर थर्ड है इसका फ्लैट बोन। फ्लैट बोन क्या होती हैं? देखिए ये थिन यानी पतली टाइप की बोन होती हैं, यानी फ्लैट टाइप में होती हैं, पतली टाइप में। और ये पैरेलल प्लेट टाइप की बोन होती हैं। और ये कहाँ प्रेजेंट होती हैं? जो हमारा ब्रेन होता है, जैसे ब्रेन में जो क्रेनियल बोन होती है जो आपके ब्रेन को प्रोटेक्ट करने का वर्क करती है, ये आपकी एक फ्लैट बोन होती है। और पॉइंट नंबर फोर है, यानी इसका पार्ट फोर है इर्रेगुलर बोन। इर्रेगुलर बोन क्या होती है? देखिए इस बोन की जो आपकी इस प्रकार की बोन होती है इसका शेप बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है, यह प्रीवियस की किसी भी कैटेगरी से मैच नहीं करती है। देखिए दोस्तों आपकी जो लॉन्ग बोन होती है वह आपकी लंबी होती है, उसी टाइप में आपकी शॉर्ट बोन यानी छोटी होती है, लेकिन आपकी लॉन्ग बोन की तरह ही होती है। और फ्लैट बोन यानी ये भी आपकी शॉर्ट और लॉन्ग बोन की तरह होती है। तो दोस्तों ऊपर वाले जो थ्री टाइप हैं वह आपके बिल्कुल सेम लगते हैं, लेकिन जो आपका इर्रेगुलर बोन होती है यह प्रीवियस के किसी भी टाइप से नहीं मैच करती है। और उसके बाद ये आपकी एक कॉम्प्लेक्स टाइप की बोन होती है। और ये बोन कहाँ प्रेजेंट होती है? यानी फेशियल बोन, यानी फेस में ये बोन प्रेजेंट होती हैं, इनको कहा जाता है इर्रेगुलर बोन। और उसके बाद पॉइंट नंबर फिफ्थ है सेसमॉइड बोन, यानी इनका जो शेप होता है वह शीशम सीड, यानी आपको हम स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, यानी इस टाइप का इसका शेप होता है शीशम सीड की तरह। और उसके बाद यह कुछ टेंडन में डेवलप होती हैं और ये वहाँ वहाँ पर ज़्यादा डेवलप होती हैं जहाँ पर फ्रिक्शन ज़्यादा होता है। यानी फ्रिक्शन का मतलब यानी जहाँ पर मूवमेंट ज़्यादा होता है, यानी जहाँ जहाँ पर आप जैसे उठते हैं बैठते हैं और जिन बोन्स का सबसे ज़्यादा वर्क होता है वहाँ पर ये बोन्स प्रेजेंट होती हैं, यानी सिस्मॉइड बोन वहाँ पर प्रेजेंट होती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपने पढ़ा थ्योरी में कि लॉन्ग बोन क्या होता है, शॉर्ट बोन क्या होता है और फ्लैट बोन क्या होता है और इरेगुलर बोन, सिस्मॉइड बोन के बारे में आपने देखा। तो इन्हीं बोन्स के हमने एक स्ट्रक्चर को लगाया है। आपको स्ट्रक्चर बनाना नहीं है, अगर आप बनाना चाहें तो बना भी सकते हैं, लेकिन आपकी नॉलेज के लिए, आपको दिखाने के लिए तो दोस्तों हमने एक स्ट्रक्चर लगाया है। इसमें आपकी हमने लॉन्ग बोन को भी दिखाया है, शॉर्ट बोन क्या होती है शॉर्ट बोन को भी दिखाया है, फ्लैट बोन क्या होती है फ्लैट बोन के भी स्ट्रक्चर को दिखाया है, इरेगुलर बोन और सिस्मॉइड बोन भी हमने दिखाई है। तो दोस्तों अगर आपको हम स्ट्रक्चर दिखा देते हैं तो दोस्तों आपको याद रहता है कि किस प्रकार की ये बोन होती है और उसके बाद आपको ज़्यादा दिनों तक याद भी रहता है। तो दोस्तों ये आपके बोन के टाइप थे, बोन क्या होती है उसके बारे में बताया, बोन के क्या फंक्शन होते हैं उसके बारे में बताया, Osseous system क्या होता है उसके बारे में भी हमने अच्छे से समझाया।
फिर उसके बाद ह्यूमन बॉडी के स्ट्रक्चर के बारे में हम बताएंगे कि ह्यूमन बॉडी में कौन सी बोन कहाँ पर प्रेजेंट होती है उसके बारे में बताएंगे। तो दोस्तों आपके सामने एक ह्यूमन बॉडी का स्ट्रक्चर लगाया हुआ है जिसमें हम बोन के बारे में बताएंगे और अगर आप इसको अच्छे से समझेंगे तो आपकी नॉलेज इम्प्रूव होगी और उसके बाद आपकी, आपको जो है बोन के बारे में इंफॉर्मेशन भी मिलेगी कि कौन सी बोन कहाँ पर प्रेजेंट होती है। तो दोस्तों जो ऊपर वाला पार्ट है यानी जहाँ पर फेस बना हुआ है देखिए स्ट्रक्चर में, वहाँ पर आपके टू पोर्शन होते हैं, एक होता है क्रेनियल पोर्शन, एक होता है फेशियल पोर्शन। यानी, यानी आपकी जो ब्रेन की बोन्स होती हैं उसमें आपकी क्रेनियल पोर्शन में आ जाता है और जो फेस में बोन प्रेजेंट होती हैं वह आपका फेशियल पोर्शन के अंदर आ जाता है। तो दोस्तों इसके बाद हम आपके एक्सियल स्केलेटन के बारे में बात करेंगे, यानी उसमें कौन-कौन सी बोन्स होंगी उसके बारे में बात करेंगे और जो अपेंडिकुलर जो स्केलेटन होता है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम आपको ये वाला स्ट्रक्चर समझा देंगे जिससे आपको आगे वाली थ्योरी पढ़ने में बहुत ही आसानी होगी। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर जो यानी ऊपर सर बना हुआ है वहाँ पर जो ब्रेन प्रेजेंट होती है यानी बोन प्रेजेंट होती है वह, वह आपकी होती है क्रेनियम बोन होती है। और उसके बाद जो फेस में, फेस में बहुत सी बोन प्रेजेंट होती है, लेकिन स्ट्रक्चर में जो आपकी इंपॉर्टेंट बोन्स हैं उन्हीं के बारे में हमने लगाया है। तो यहाँ पर जो आप खाना खाते हैं, जो आपका मुंह यानी मूव करता है, यानी जो माउथ मूव करता है, वहाँ पर नीचे की तरफ आपकी बोन होती है वह आपकी मैंडिबल बोन होती है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर फिर नीचे की तरफ शोल्डर की तरफ यहाँ पर आपकी क्लेविकल बोन होती है। और देखिए स्केपुला उधर की तरफ लिखा हुआ है स्केपुला, तो स्केपुला जो होती है वह पीठ की तरफ पीछे की तरफ जो बोन होती है वह आपकी स्केपुला होती है। और उसके बाद एक बोन होती है स्टर्नम, यानी आपका जो पसलियाँ बनी हुई है इसमें देखेंगे आप जो पसलियाँ बनी हुई हैं इसको यानी आपका ये पूरा पार्ट होता है थोरेक्स, और थोरेक्स के अंदर आपके स्टर्नम जो आपके होते हैं यानी स्टर्नम या आपकी पूरी लाइन हो गई एक देखिए पसलियों के बीच में एक पूरी लाइन जो है वह आपकी स्टर्नम हो गई। और उसके बाद जो पसलियाँ होती है उनको रिब्स कहा जाता है। और इधर की तरफ लिखा हुआ है ह्यूमरस, यानी जो आपका शोल्डर होता है, शोल्डर से यानी आपका जो कोहनी होता है, यानी हिंदी में इसको कोहनी कहते हैं, तो दोस्तों वहाँ तक नीचे की तरफ जो बोन प्रेजेंट होती है ये आपकी होती है ह्यूमरस, ह्यूमरस बोन होती है। और उसके बाद जो आपका यानी नीचे की तरफ जाता है यानी कमर तक जो एक बीच में लाइनिंग गई हुई है तो उसको कहा जाता है वर्टिब्रे कॉलम।
और उसके बाद इसमें जो हैंड बना हुआ है इसमें रेडियस और अल्ना प्रेजेंट है। जो आपकी अल्ना होती है वह अंदर की तरफ होती है और जो रेडियस होती है ये आपकी बाहर की तरफ होती है। और जो कमर होती है, कमर में जो यानी बोन्स प्रेजेंट होती हैं उनको पेल्विस कहा जाता है। और उसके बाद दोस्तों हैंड्स में इधर मेटाकार्पस प्रेजेंट होते हैं और उसके बाद उसमें देखिए उधर लिखा हुआ है फैलेंजेस प्रेजेंट होते हैं और कार्पल्स प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पर हैंड्स में लिखा हुआ है। और जो बीच की तरफ यानी कमर में बीच की तरफ सैक्रम बोन प्रेजेंट होती है। इसमें स्ट्रक्चर में दिखाया गया है, आपको मेंशन किया गया है, अगर आप इनको सही से अच्छे से देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों जो भी इसमें इम्पॉर्टेंट बोन्स होती हैं उनके बारे में हम आपको बता रहे हैं। तो देखिए सबसे पहले इसमें देखिए हमने बताया क्रेनियम हो गया, माउथ में मैंडिबल हो गया, और उसके बाद क्लेविकल यानी जो शोल्डर मूव करते हैं, स्केपुला पीछे की तरफ हो गया, और उसके बाद ह्यूमरस हो गया, रिब्स, और उसके बाद जो आपकी सेट्रम बोन होती है वह आपकी लाइनिंग बीच में प्रेजेंट होती है, रेडियस हो गया, अल्ना हो गया, और उसके बाद जो आपकी पेल्विस होती है यानी कमर में बोन्स प्रेजेंट होती है, वर्टिब्रा कॉलम हो गया, और हैंड्स में मेटाकार्पल्स प्रेजेंट होते हैं और कॉर्पल्स प्रेजेंट होते हैं। और उसके बाद इसमें फैलेंजेस भी प्रेजेंट होते हैं। जो आपकी उंगलियां होती हैं उसमें जो आप बोलते हैं ना खंदने प्रेजेंट होते हैं तो उनको फैलेंजेस कहा जाता है। और जो आपका हैंड्स होता है उसके नीचे की तरफ जो प्रेजेंट होता है वह आपके मेटाकार्पल्स प्रेजेंट होते हैं, यानी कलाई के नीचे की तरफ जो प्रेजेंट होता है वह आपके मेटाकार्पल्स प्रेजेंट होते हैं। और उसके बाद फिर आपके लेग्स में यानी फीमर प्रेजेंट होता है और पटेला बोन प्रेजेंट होती है, टीबिया प्रेजेंट है और फिबुला प्रेजेंट होती है। ये आपकी फोर बोन्स प्रेजेंट होती हैं यानी जो लेग्स होता है। और लेग्स में नीचे की तरफ मेटा मेटाटार्सल्स प्रेजेंट होते हैं, टार्सल प्रेजेंट होंगे और फैलेंजेस प्रेजेंट होते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने आपको छोटा सा यू जो आपका ओवरव्यू है उसको दिखाया, यानी किस प्रकार से हमारी बॉडी में कौन-कौन सी बोन प्रेजेंट होती हैं। यानी हमारी बॉडी में बहुत सी बोन प्रेजेंट होती हैं, लेकिन दोस्तों जो यानी आपकी मेन बोन्स होती हैं उनके बारे में हमने दिखाया। और उसके बाद अब बात करेंगे आपका जो एक्सियल यानी स्केलेटन है और उसके बाद जो अपेंडिकुलर जो आपका स्केलेटन है उसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों जो आपका एक्सियल स्केलेटन होता है वह आपका होता है यानी ऊपर से जो लाइनिंग गई होती है, यानी एक अक्ष में जो लाइन गई होती है ऊपर से नीचे की तरफ, उसको यानी हमने आपको स्ट्रक्चर भी दिखाया है। देखिए ये आपका होता है आपका एक्सियल स्केलेटन, यानी जो आपका यानी प्रिंटेड पार्ट है ये आपका होता है एक्सियल स्केलेटन, इसमें ये बोन्स आती हैं। और उसके बाद जब अपेंडिकुलर बचा हुआ जितना पार्ट्स होता है बॉडी का वह आपका होता है अपेंडिकुलर स्केलेटन। तो आप एक्सियल स्केलेटन को अच्छे से देख लीजिए कि आपको यानी इतने पार्ट्स जो होता है ये आपका एक्सियल स्केलेटन होता है। और उसके बाद अपेंडिकुलर जब बताएंगे तो उसके बारे में हम वहाँ पर बात करेंगे।
तो इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे एक्सियल स्केलेटन के बारे में कि एक्सियल स्केलेटन क्या होता है और इसके बारे में जो भी बोन्स होती हैं उनको हम दिखाएंगे। तो दोस्तों ह्यूमन स्केलेटन आपका एक स्ट्रक्चर यानी जो आपका एक हेडिंग पड़ा हुआ है इसमें लिखा हुआ है ह्यूमन स्केलेटन में 206 बोन प्रेजेंट होती हैं। यानी आपको पता भी होगा कि जो ह्यूमन स्केलेटन होता है, पूरा बॉडी होती है, उसके अंदर जो है 206 बोन प्रेजेंट होती हैं। ह्यूमन स्केलेटन टू टाइप में डिवाइड होता है। तो आपका जो ह्यूमन स्केलेटन होता है वह टू टाइप में डिवाइड होता है। पहला टाइप आपका होता है एक्सियल स्केलेटन और दूसरा टाइप होता है अपेंडिकुलर स्केलेटन। तो हम पहले बात करेंगे एक्सियल स्केलेटन के बारे में और उसके जो भी पार्ट्स होंगे उनके बारे में बात करेंगे। तो एक्सियल स्केलेटन क्या होता है, देखिए इसमें 80 बोन प्रेजेंट होती हैं। जो एक्सियल स्केलेटन होता है इसके अंदर जो 80 बोन प्रेजेंट होती हैं और उसके बाद एक्सियल स्केलेटन में वे बोन शामिल होती हैं जो बॉडी के एक्सिस यानी अक्ष का निर्माण करने में हेल्प करती हैं। अभी प्रीवियस में हमने आपको दिखाया था कि एक्सियल स्केलेटन क्या होता है, कौन-कौन से उसमें यानी एक्सिस आते हैं, अक्ष आता है। यानी आपका जो सीधा लाइन होता है वह एक सीधी लाइन में एक्सिस होता है, वह आपका एक्सियल स्केलेटन का निर्माण करता है। और इसके अंदर स्कल आता है, वर्टिब्रल कॉलम आता है और थोरेसिक जो के जो केज होता है वह इसके अंदर आता है एक्सियल स्केलेटन के अंदर। कौन-कौन सी चीज़ आती है, एक तो स्कल हो गया, एक हो गया वर्टिब्रल कॉलम हो गया और थोरेसिक केज, ये आपका एक्सियल स्केलेटन के अंदर आता है। और इसके अंदर कितनी बोन्स प्रेजेंट होती हैं, इसमें जो है 80 बोन प्रेजेंट होती हैं। तो दोस्तों आपके सामने एक एक्सियल स्केलेटन में जो बोन प्रेजेंट होती हैं उनका हमने स्ट्रक्चर लगाया हुआ है। देखिए इसमें लिखा हुआ है इसमें 80 बोन प्रेजेंट होती हैं, जिसमें स्कल हो गया, इसमें आपका स्कल में यानी टू टाइप होते हैं, एक हो गया क्रेनियम, उसमें आपकी 8 बोन प्रेजेंट होती हैं, फेस में आपकी 14 बोन प्रेजेंट होती हैं और नीचे की तरफ आपका हो गया ऑडिटरी ऑसिकल्स, इसमें 6 बोन हो गई, हाइओड बोन एक प्रेजेंट होती है और उसके बाद जो आपका स्टेर्नम होता है ये आपकी एक बोन होती है, रिब्स हो गई, रिब्स आपकी कितनी होती है 24 हो गई और वर्टिब्रे जो कॉलम होते हैं 24 हो गए और इसमें एक सैक्रम बोन प्रेजेंट होती है नीचे की तरफ और उसके बाद कोएक्स जो बोन होती है वह आपकी प्रेजेंट होती है एक। तो दोस्तों वर्टिब्रल जो कॉलम होता है उसमें 26 यानी बोन्स प्रेजेंट होती हैं, थोरेसिक केज में 25 हो गई और उसके बाद स्कल एंड जो एसोसिएटेड जो बोन्स होती हैं उसमें 29 बोन्स प्रेजेंट होती हैं। तो ये बोन्स मिलकर आपका जो एक्सियल स्केलेटन होता है इसका निर्माण करते हैं। और उसके बाद दोस्तों इतना आप स्ट्रक्चर को जब आप देख लेंगे तो उसके बाद दोस्तों फिर बात करेंगे, यानी आपका एक्सियल स्केलेटन के ही पार्ट हैं आपके, यानी सबसे पहले बात करेंगे the skull, यानी स्कल के बारे में बात करेंगे कि जो खोपड़ी होती है उसमें कौन-कौन सी बोन प्रेजेंट होती हैं और कितने टाइप की बोन प्रेजेंट होती हैं उनके बारे में बात करेंगे।
तो इसमें आपका स्क्रीन लगा हुआ है, जो हमारा वर्टिब्रे कॉलम होता है उसके ऊपर स्कल प्रेजेंट होता है, यानी जो माथा होता है, यानी जो सामने का, उसके ऊपर जो होता है वह वर्टिब्रे कॉलम के ऊपर यानी स्कल प्रेजेंट होता है। इसका वर्क होता है ब्रेन को सपोर्ट एंड प्रोटेक्ट करना, यानी जो स्कल होता है यह ब्रेन को सपोर्ट करने का वर्क करती है और उसके बाद ब्रेन को प्रोटेक्ट करने का वर्क करती है। और उसके बाद जो फेस होता है, इसी के अंदर फेस भी आ जाता है। और फेस का वर्क क्या होता है, यानी जो फेस होता है वह स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है, यानी हमारे फेस को। तो इसको टू टाइप में डिवाइड किया जाता है। इसमें दो बोन्स आती हैं, आपकी जो स्कल होती है, the skull होता है, उसके अंदर एक आता है क्रेनियल बोन्स, एक आती हैं आपकी फेशियल बोन्स। तो इसी के बारे में बात करना है। और दोस्तों देखिए, इसमें हमने लिखा हुआ है क्रेनियल बोन्स जो लिखी हुई हैं, और उसके बाद इसमें हमने लिखा है फेशियल बोन्स। तो इनके हम साथ में स्ट्रक्चर भी आपको दिखाते चलेंगे और उसके बाद इनकी जो भी बोन्स होंगी उनकी हम यानी नंबरिंग भी बताते चलेंगे कि कितनी बोन कौन-कौन सी प्रेजेंट होती हैं। तो ये आपका स्कल वाला ही टॉपिक है। तो इसका यानी जो स्कल होता है टू टाइप में डिवाइड हो जाता है। तो सबसे पहले बात करेंगे क्रेनियल बोन्स। क्रेनियल बोन्स कितनी प्रेजेंट होती हैं? ये आपकी एट बोन प्रेजेंट होती हैं। ये बोन्स जो होती हैं जो ब्रेन को प्रोटेक्ट करने का वर्क करती हैं, यानी क्रेनियल बोन्स बोन को प्रोटेक्ट करने, यानी जो ब्रेन होता है उसको प्रोटेक्ट करने का वर्क करती हैं। इसमें सबसे पहले फ्रंटल बोन प्रेजेंट होती है, ये आपकी एक होती है। उसके बाद पेरिंटल जो आपकी बोन होती है, पेरिटल, ये आपकी टू बोन्स प्रेजेंट होती हैं। ऑसिपिटल बोन एक प्रेजेंट होती है, टेम्पोरल बोन प्रेजेंट होती है आपकी टू प्रेजेंट होती हैं। और स्पाइनोइड बोन होती है, ये आपकी एक बोन प्रेजेंट होती है, और एक इथमॉइड बोन होती है, ये आपकी एक प्रेजेंट होती है। तो दोस्तों टोटल मिलाकर आपकी एट बोन्स हो गई, ये आपकी हो गई क्रेनियल बोन्स। और क्रेनियल बोन के फंक्शन क्या होते हैं दोस्तों? ये ब्रेन को प्रोटेक्ट एंड इनक्लोज करती हैं। आपकी जो क्रेनियल बोन्स होती हैं ये ब्रेन को प्रोटेक्ट करती हैं, उसको इनक्लोज करती हैं एंड नेक एंड हेड से अटैच्ड होती हैं, यानी जो आपका गर्दन होता है और जो हेड होता है इससे अटैच्ड होती हैं। यह नेक को मूव करने में हेल्प करती हैं। जो गर्दन को हम मूव करते हैं उसको यानी मूव करने में भी आपकी क्रेनियल बोन्स जो होती हैं ये हेल्प करती हैं। और इसका हमने स्ट्रक्चर भी दिखाया है, इसमें जो भी आपकी बोन्स हो गई उनको हमने दिखाया है। आप इसको देख सकते हैं और अच्छे से इसको समझ भी सकते हैं, और अगर आप बनाना चाहें अपनी कॉपी पर तो बना भी सकते हैं। फिर बात करते हैं फेशियल बोन की। जो हमारा फेस होता है उसमें कितनी बोन्स प्रेजेंट होती हैं और कौन-कौन सी बोन्स प्रेजेंट होती हैं।
तो इसमें बात करते हैं, देखिए दोस्तों फेशियल बोन यानी 14 प्रेजेंट होती हैं। फेशियल बोन फेस को बनाने में हेल्प करती हैं। जो हमारा फेस बना हुआ है तो दोस्तों ये, ये किस कारण बना हुआ है, फेशियल बोन की वजह से। और उसके बाद फेस को प्रोटेक्ट करने में भी ये बोन्स आपकी हेल्प करती हैं। इसमें कौन-कौन सी बोन होती हैं, देखिए दोस्तों नेज़ल बोन्स इसमें 2 प्रेजेंट होती हैं, जाइगोमेटिक बोन्स प्रेजेंट होती हैं 2, और उसके बाद लैक्रिमल बोन्स प्रेजेंट होती हैं 2, इसमें बोमर प्रेजेंट होती है एक बोन होती है, और उसके बाद पैलेटिन बोन प्रेजेंट होती हैं 2, और उसके बाद इन्फीरियर नेज़ल जो कोंचा होता है यानी साइड की तरफ प्रेजेंट होता है। दोस्तों आप देख सकते हैं, आपको हम स्ट्रक्चर दिखाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये आपकी 2 बोन्स प्रेजेंट होती हैं और मैक्स, मैक्सिला बोन 2 प्रेजेंट होती हैं। और दोस्तों जो हमारा यानी माउथ होता है इसको आप, आप चबाकर खाते हैं, नीचे की तरफ जो गले की तरफ एक बोन प्रेजेंट होती है जिसको कहा जाता है मैंडिबल। तो दोस्तों इन बोन्स की संख्या को आपको याद करना है, क्योंकि दोस्तों जो मल्टीपल चॉइस में अगर कभी-कभी पूछा जाता है तो आपके बोन वाले क्वेश्चन से बहुत मल्टीपल पूछे जाते हैं। तो अगर आप इनको अच्छे से याद करेंगे, अच्छे से समझेंगे तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों जो आपकी फेशियल बोन होती हैं इनके क्या-क्या फंक्शन होते हैं उसके बारे में बात करेंगे। और उसके बाद जो भी आपके एक्सियल के अंदर जितनी भी बोन्स हैं उनके बारे में सबके बारे में बात करेंगे। तो इनके फंक्शन क्या हो गए, ये फेशियल कैविटी को प्रोटेक्ट करता है, यानी जो भी फेशियल कैविटीज़ होती हैं जैसे आई हो गया, माउथ हो गया, नोज़ हो गया, ये बोन्स जो हैं उनको प्रोटेक्ट करने का वर्क करती हैं और फेशियल स्ट्रक्चर को प्रोटेक्ट करती हैं। जो फेशियल बोन होती है ना वह आपके फेशियल स्ट्रक्चर को भी प्रोटेक्ट करती हैं, फेशियल मसल को अटैचमेंट प्रोवाइड करती हैं, यानी फेस में जो मसल्स प्रेजेंट होती हैं उनको अटैचमेंट भी प्रोवाइड करने का वर्क करती हैं जो आपकी फेशियल बोन्स होती हैं। और जो फेशियल बोन्स हैं इनका आप स्ट्रक्चर देख सकते हैं, और जो भी बोन्स हमने आपको बताई हैं वह बोन्स आपकी स्ट्रक्चर में यानी मेंशन की गई हैं, इसको आप अच्छे से समझ सकते हैं। फिर बात करते हैं middle ear bones and hyoid bones, यानी मिडल ईयर बोन्स क्या होती हैं और उसके बाद जो हायोइड बोन होती है उसके बारे में बताएंगे। तो ईयर बोन्स यानी जो आपके यानी कान होता है उसमें कौन-कौन सी बोन प्रेजेंट होती हैं, कितनी बोन्स प्रेजेंट होती हैं, यानी ये 6 होती हैं, यानी ईयर के अंदर 6 बोन्स प्रेजेंट होती हैं जो दोनों ईयर के अंदर प्रेजेंट होती हैं। यानी इसमें, इसमें 2 मेलियस बोन प्रेजेंट होती हैं और 2 इनकस बोन प्रेजेंट होती हैं और 2 स्टेप्स, यानी हमारी बॉडी की सबसे जो छोटी बोन्स होती है वह आपकी स्टेप्स होती है, ये आपके यानी 2 ईयर होते हैं उसके अंदर एक एक प्रेजेंट होती है। और इनका फंक्शन क्या होता है, ये साउंड वाइब्रेशन को ट्रांसमिशन में हेल्प करती हैं, यानी जो भी यानी साउंड वाइब्रेशन होता है, यानी जो भी हमारे एयर के अंदर आवाज़ जाती है उसको ट्रांसफ़र करने का वर्क करती हैं ये जो बोन प्रेजेंट होती हैं एयर के अंदर। और हायोइड बोन, देखिए आप गर्दन को जब ऊपर उठाएंगे तो यहाँ पर जो सबसे पहले बोन प्रेजेंट होती है यानी गर्दन के पास में, उसको हायोइड बोन कहते हैं। और हायोइड बोन जो होती है ये एक प्रेजेंट होती है, और ये कहाँ पर प्रेजेंट होती है, ये मैंडिबल के नीचे और उसके बाद लार्ने जो आपका लैरिंक्स होता है उसके ऊपर प्रेजेंट होती है। जो गला होता है उसके ऊपर थोड़ा प्रेजेंट होती है और मैंडिबल के नीचे यानी लैरिंक्स के बीच में और मैंडिबल के बीच में प्रेजेंट होती है। इसका फंक्शन क्या होता है, टंग की मसल अटैच होती हैं, यानी जो हमारी जीभ होती है उसकी मसल्स अटैच होती हैं इससे, और उसके बाद ओरल कैविटी की मसल अटैच्ड होती हैं, जो हमारी ओरल कैविटीज़ होती हैं उनकी मसल भी इनसे अटैच्ड होती हैं। यह एयरवे के ओपनिंग को कंट्रोल करते हैं, यानी जो हम सांस लेते हैं जहाँ से हमारी सांस जाती है उसके जो एयरवेज होते हैं उसको ओपन करने में और बंद करने में ये हेल्प करते हैं, उसको कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं। और इनके स्ट्रक्चर को हम साथ-साथ में दिखा रहे हैं जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिर उसके बाद बात करते हैं वर्टिब्रे कॉलम के बारे में। तो दोस्तों वर्टिब्रे कॉलम जो होता है इसका स्ट्रक्चर हमने लगाया हुआ है, इसको आप देख सकते हैं। तो इसमें 26 बोन्स प्रेजेंट होती हैं और इसमें कौन-कौन सी कितनी बोन्स प्रेजेंट होती हैं इसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों इसमें 7 सर्वाइकल वर्टिब्रे प्रेजेंट होती हैं। देखिए स्ट्रक्चर में ऊपर यानी दिखाया गया है जो आपकी सर्वाइकल वर्टिब्रे होती हैं वह आपकी 7 होती हैं। और उसके बाद इसमें 12 थोरेसिक वर्टिब्रे प्रेजेंट होती हैं, यानी 12 थोरेसिक बोन प्रेजेंट होती हैं। और 5 लंबर वर्टिब्रे प्रेजेंट होती हैं, जो आपका लंबर वर्टिब्रे होता है वह आपकी 5 प्रेजेंट होती हैं। और उसके बाद इसमें 5 सैक्रल वर्टिब्रे, यानी जो आपकी सैक्रल वर्टिब्रे होती हैं 5 यानी प्रेजेंट होती हैं, लेकिन बर्थ के बाद ये जो होती हैं एक ही रह जाती है और फ्यूज्ड हो जाती हैं, यानी फ्यूज्ड टू फ्रॉम यानी सैक्रम, ये आपकी एक रह जाती है सैक्रम वाली जो बोन होती है। और उसके बाद आपकी जो फोर आपकी कॉक्सीजियल जो बोन प्रेजेंट होती हैं, यानी कॉक्सीजियल वर्टिब्रे प्रेजेंट होती हैं, ये बर्थ के बाद जो है आपका फ्यूज टू फॉर्म आपका कॉक्सिक्स, यानी कॉक्सिक की फॉर्म में एक ही रह जाती है बोन। तो दोस्तों ये आपकी वर्टिब्रे कॉलम के बारे में बात की कि इसमें क्या-क्या बोन प्रेजेंट होती हैं और इनका फंक्शन होता है, ये स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट करती हैं, हेड को सपोर्ट करती हैं, यानी ये ऊपर से यानी हेड से कनेक्टेड होती है तो ये हेड को भी यानी सपोर्ट करती है और स्पाइनल कॉर्ड को भी सपोर्ट करने का वर्क करती है।
फिर बात करते हैं थोरेसिक केज के बारे में। तो थोरेसिक केज क्या होता है, यानी जो आपकी रिब केज होती हैं, यानी जो पसलियाँ होती हैं, वह आपकी थोरेसिक केज के अंदर आती हैं। तो इसमें आपकी कौन-कौन सी बोन्स आती हैं, इसमें आपकी जो रिब्स होती हैं वह 24 होती हैं। और उसके बाद स्टर्नम यानी ब्रेस्ट बोन एक होती है जो सामने सीधी सीधी बोन होती है, वह आपकी होती है एक। तो इसका आप भी आप स्ट्रक्चर देख सकते हैं। और उसके बाद इसके क्या-क्या फंक्शन होते हैं थोरेसिक केज के। तो दोस्तों ये थोरेसिक कैविटी को प्रोटेक्ट करती है, चेस्ट को प्रोटेक्ट करती है, शोल्डर को सपोर्ट भी करती है एंड ब्रीदिंग में हेल्प करती है, यानी सांस लेने में भी हेल्प करती है। तो दोस्तों इतना हमने बताया आपको एक्सियल स्केलेटन के बारे में।
अब हम बात करने वाले हैं दोस्तों जो आपका अपेंडिकुलर स्केलेटन होता है उसके बारे में बात करेंगे और दोस्तों डिसऑर्डर ऑफ जॉइंट के बारे में बात करेंगे और चैप्टर नंबर फोर पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए जिससे उनको भी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है।
जाएंगे। तो टॉपिक स्टार्ट करते हैं। क्या टॉपिक है? अपेंडिकुलर स्केलेटन। तो हमने बताया था आपको एक्सियल स्केलेटन दिखाया भी था कि एक्सियल स्केलेटन के अंदर कौन-कौन से पार्ट होते हैं। और उसके बाद देखिए स्क्रीन पर आपका अपेंडिकुलर स्केलेटन भी लगा हुआ है, जो आपका यानी जो प्रिंटेड पार्ट है ये आपका अपेंडिकुलर स्केलेटन का होता है। यानी एक्सियल स्केलेटन के अलावा जितनी भी बोन बची हुई हैं वह सब बोन जो है आपकी अपेंडिकुलर स्केलेटन में आती हैं। और जो अपेंडिकुलर स्केलेटन होता है इसमें 126 बोन्स प्रेजेंट होती हैं। और 126 जो बोन प्रेजेंट होती हैं, जो आपका यानी यानी किस प्रकार से ये कंसिस्ट करती हैं, किस प्रकार से ये बोन्स होती हैं, उसके बारे में हमने लिखा है। देखिए ऊपर की तरफ शोल्डर गर्डन जो है वह आपका अपर लिम्स जो बना हुआ है उसको एक्सियल स्केलेटन से ऐड करने का वर्क करता है। यानी जो आपके दोनों हाथ हैं उसके बाद जो शोल्डर है यानी ये आपका एक्सियल स्केलेटन से कनेक्ट होता है शोल्डर शोल्डर गर्डन की, यानी ये शोल्डर गर्डन में एक बोन्स प्रेजेंट होती है उससे ये कनेक्ट होता है। और उसके बाद नीचे की तरफ क्या होता है, यानी जो पेल्विक गर्डन होता है, यानी जो आपके लोअर लिम्स यानी जो आपके लेग्स हो गए, दोनों लेग्स हो गए, ये आपके कनेक्ट होते हैं एक्सियल स्केलेटन से पेल्विक गर्डन के द्वारा। तो दोस्तों उसके बाद जो आपका शोल्डर गर्डन होता है एंड पेल्विक गर्डन होता है, ये एक्सियल स्केलेटन और अपेंडिकुलर स्केलेटन को आपस में जोड़ने का वर्क करते हैं। जो आपका यानी हमने बताया आपको शोल्डर गर्डन बताया, पेल्विक गर्डन बताया, इनका वर्क क्या होता है दोस्तों, ये जो होता है एक्सियल स्केलेटन यानी प्रीवियस वाली वीडियो में हमने पढ़ाया था, आपने अगर नहीं देखा है तो पहले आप एक्सियल स्केलेटन को पढ़ लीजिए, उसके बाद आप अपेंडिकुलर स्केलेटन को पढ़ेंगे तभी आपको समझ में आएगा। तो ये जोड़ने का वर्क करते हैं शोल्डर गर्डन और उसके बाद पेल्विक गर्डन।
और फिर बात करते हैं जो आपका शोल्डर गर्डन होता है और जो अपर लिम्स यानी जो हैंड्स होते हैं उनमें कौन-कौन सी बोन्स प्रेजेंट होती हैं उसके बारे में पढ़ना है। दोस्तों आपको सभी बोन्स की नॉलेज होनी चाहिए और आप एक बार स्ट्रक्चर को अगर देख लेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो जो शोल्डर गर्डन होता है इसमें क्या-क्या होता है, देखिए इसमें दो क्लेविकल्स जो बोन्स होती हैं वह प्रेजेंट होती हैं और टू स्कैपुला प्रेजेंट होते हैं। यानी आपका एक यानी दो हैंड्स होते हैं ना, तो उसके बाद एक आपका लेफ्ट साइड में प्रेजेंट होगा, एक आपका राइट साइड में प्रेजेंट होगा। यानी एक स्कैपुला जो बोन्स होती है वह आपकी राइट साइड में प्रेजेंट होगी, एक आपकी लेफ्ट साइड में प्रेजेंट होगी। उसी प्रकार से जो क्लेविकल बोन है वह आपकी लेफ्ट और राइट साइड में प्रेजेंट होगी। जो यानी जो आपका हैंड्स होता है उसको ऐड करने का वर्क करते हैं, उसको मूव करने का वर्क करती हैं ये बोन जो होती हैं। और उसके बाद जो आपका यानी कोहनी होती है, जिसको हिंदी में कोहनी कहते हैं, तो कोहनी से ऊपर की तरफ जो पार्ट होता है यानी ये अपर आर्म की बोन होती है, ह्यूमरस, जिसको कहते हैं ह्यूमरस। ये आपकी एक हैंड्स में आपकी एक प्रेजेंट होती है। ह्यूमरस जो होती है वो ऊपर वाले पार्ट में प्रेजेंट होती है। उसी प्रकार से लेफ्ट साइड में प्रेजेंट होती है और राइट साइड में भी प्रेजेंट होती है। और अल्ना और रेडियस, ये आपकी जो कोहनी होती है उसके नीचे वाले पार्ट में यानी कलाई तक प्रेजेंट होती हैं अल्ना और रेडियस। यानी, यानी अल्ना भी प्रेजेंट होती है एक हैंड में और रेडियस भी प्रेजेंट होती है, और दूसरे हैंड में भी अल्ना प्रेजेंट होगी और रेडियस प्रेजेंट होती है। ये फोर आर्म में टू बोन प्रेजेंट होती हैं, इसमें हमने लिखा हुआ है। और उसके बाद फिर बात करेंगे जो आपके अदर यानी बोन्स होती हैं, जैसे कार्पल हो गया, मेटाकार्पल बोन्स हो गया और जो फैलेंगस हो गया, यानी ये आपकी अपर लिम्स बोन है, यानी जो हैंड्स होते हैं वहाँ की बोन के बारे में बात कर रहे हैं। फिर उसके बाद जो लेग्स की बोन होंगी उसके बारे में बात करेंगे, तब आपको हम बता देंगे। दोस्तों जो कार्पल होते हैं यानी जो कलाई होती है उसमें आपकी ये बोन्स प्रेजेंट होती हैं, कार्पल यानी उसमें एट बोन्स प्रेजेंट होती हैं। और उसके बाद मेटाकार्पल क्या होते हैं, मेटाकार्पल बोन यानी कलाई के नीचे की तरफ थोड़ा सा, यानी यह हैंड की बोन होती हैं और ये एक हाथ में यानी फाइव बोन प्रेजेंट होती हैं। जो आपके मेटाकार्पल होते हैं ये फाइव प्रेजेंट होती हैं। और उसके बाद फैलेंगस यानी फैलेंजेस क्या होते हैं, जो आपकी उंगलियां होती हैं उसमें कुछ उंगलियों में कुछ खंदने जैसे बने हुए होते हैं, उनको फैलेंजेस कहा जाता है। ये फिंगर बोन होती हैं जो एक हैंड में यानी फोर्टीन प्रेजेंट होती हैं। एक हैंड में कितनी प्रेजेंट होंगी, फोर्टीन। उसी प्रकार से दोनों हैंड्स को जब मिला दिया जाएगा तो ये ट्वेंटी एट हो जाएंगी। और उसी प्रकार से जो आपका मेटाकार्पल अभी हमने आपको बताया, ये एक हैंड में फाइव बोन प्रेजेंट होती हैं, तो दोनों हैंड्स में कितनी बोन प्रेजेंट हो जाएंगी, यानी टेन हो जाएंगी। और उसके बाद कार्पल बताए, कार्पल जो आपके होते हैं वह एक हैंड में आपके यानी जो आपकी कलाई होती है उसमें एट प्रेजेंट होते हैं, इसी प्रकार से दोनों हैंड्स को जब मिला दिया जाएगा तो सिक्सटीन हो जाएंगे। तो दोस्तों ये तो बात हो गई आपकी shoulder girdle and upper limb के बारे में। इसमें जो है आपका हम स्ट्रक्चर दिखा रहे हैं, जो आपका यानी अपर लिम्ब जो होता है उसका स्ट्रक्चर और उसमें शोल्डर गर्डन भी आपका यानी डिफाइन किया गया है। ये वाला स्ट्रक्चर जो स्क्रीन पर लगा हुआ है इसको आप देख सकते हैं और इससे आप समझ भी सकते हैं। फिर बात करते हैं pelvic girdle and lower limb के बारे में, यानी जो लोअर लिम्स होते हैं यानी जो लेग्स आते हैं उसके अंदर, तो उसके बारे में बात करेंगे कि लेग्स में कौन-कौन सी बोन्स आती हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों ये वाले टॉपिक को अगर आप आसानी से पढ़ेंगे, इनको एक दो बार यानी देखेंगे तो दोस्तों आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा और आपकी तैयारी भी अच्छी हो जाएगी। तो क्या बात करते हैं, देखिए पेल्विक गर्डन टू इनोमिनेट यानी हिप बोन से मिलकर बना होता है। यानी जो पेल्विक गर्डन होता है यानी जो आपके लेग्स होते हैं उनको ये एक्सियल स्केलेटन से जोड़ने का वर्क करता है। तो दोस्तों इसमें जो आपका पेल्विक गर्डन जो बना हुआ होता है इसमें टू इनोमिनेट हिप बोन होती हैं और इसमें इनोमिनेट जो बोन होती हैं जो आपकी टू हिप बोन होती हैं ये आपके थ्री पार्ट में डिवाइड होती हैं। एक हो गया इलियम, एक हो गया इस्चियम, एक हो गया पबिस। तो दोस्तों इन तीन पार्ट में यानी ये बोन डिवाइड होती है जो हिप बोन होती है और पेल्विक गर्डन का निर्माण करती है। फिर बात करते हैं जो लोअर लिम्ब यानी जो आपके लेग्स हो गए उनमें कौन-कौन सी बोन प्रेजेंट होती हैं। तो इसमें आपकी प्रेजेंट होती हैं, देखिए पहली बोन हो गई फीमर, ये आपकी थाई की बोन होती है, यानी ये बॉडी की सबसे लॉन्गेस्ट एंड हैवीएस्ट बोन होती है जिसको कहा जाता है फीमर। और उसके बाद सेकंड बोन कौन सी होती है, ये आपकी नी कैप यानी घुटने की बोन होती है जिसको कहा जाता है पटेला। तो एक घुटने में एक प्रेजेंट होगी तो दूसरे वाले घुटने में भी प्रेजेंट होगी। उसी प्रकार से फीमर एक घुटने में यानी एक थाई में प्रेजेंट होगी तो दूसरी थाई में भी प्रेजेंट होगी। और उसके बाद टीबिया और फिबुला यानी ये लोअर लेग्स में टू बोन प्रेजेंट होती हैं, यानी घुटने के नीचे का जो पार्ट होता है यानी वहाँ पर ये टिबिया और फिबुला बोन प्रेजेंट होती हैं लोअर लिम्ब में। और उसके बाद लोअर लिम्ब में और कौन सी बोन प्रेजेंट होती हैं, देखिए इसमें टार्सल प्रेजेंट होते हैं, मेटाटार्सल प्रेजेंट होते हैं और इसके बाद फैलेंगस भी प्रेजेंट होते हैं। तो टार्सल इसमें यानी ये जो बोन होती हैं ये एंकल में प्रेजेंट होती हैं, जो पैर का एंकल होता है वहाँ पर ये बोन प्रेजेंट होती हैं। और कितनी बोन प्रेजेंट होती हैं, ये सेवन बोन प्रेजेंट होती हैं। और उसके बाद मेटाटार्सल यानी ये फुट बोन होती हैं, यानी पैर में नीचे की तरफ प्रेजेंट होती हैं। जिस प्रकार से आपने पढ़ा अभी जो आपने पढ़ा था कार्पल, उसी प्रकार से यहाँ पर हो जाएगा टार्सल। और उसके बाद आपने पढ़ा मेटाकार्पल बोन, उसके बाद यहाँ मेटाटार्सल बोन हो जाएगा। और उसके बाद जो आपके फैलेंजेस थे इसमें भी फैलेंजेस रहेंगे। तो आपके जो आपके मेटाटार्सल यानी फुट बोन होती हैं, या पैर की बोन होती हैं, ये एक तरफ फाइव प्रेजेंट होती हैं, यानी आपके मेटाटार्सल फाइव होते हैं। और उसके बाद फैलेंजेस कितने होते हैं, यानी टॉय बोन, यानी जो पैर की उंगलियां होती हैं उनके जो खन्ने बने हुए होते हैं, ये एक पैर में यानी आपकी फोर्टीन प्रेजेंट होती हैं। तो दोनों दोस्तों यानी दोनों पैरों में जब मिला दिया जाएगा तो ये ट्वेंटी एट हो जाएंगी। तो दोस्तों इसका भी आप फिगर देख सकते हैं, स्क्रीन पर लगा हुआ है। हम आपको फिगर इसलिए दिखा देते हैं जिससे कि आपकी नॉलेज भी इम्प्रूव हो, और उसके बाद आपको एक तरीके से फिगर दिखा देंगे तो ज़्यादा समय तक आपको याद रहेगा टॉपिक। तो यह आपका अपेंडिकुलर स्केलेटन के बारे में हमने बात की। और उसके बाद दोस्तों जो आपका एक्सियल स्केलेटन है, अपेंडिकुलर स्केलेटन है, इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए। और इससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आपका जॉइंट वाला टॉपिक है, उसको अब हम कवर करने जा रहे हैं। जॉइंट वाले टॉपिक को आप अच्छे से पढ़ लेंगे, डिसऑर्डर ऑफ जॉइंट को भी अच्छे से पढ़ लेंगे। तो दोस्तों आपके एग्जाम में सबसे ज़्यादा डिसऑर्डर ऑफ जॉइंट पूछा जाता है। तो अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। तो आपका नेक्स्ट टॉपिक है classification, type and movement of joint. तो दोस्तों यानी जॉइंट क्या होता है इसके बारे में बताएंगे और इसके क्या-क्या टाइप्स होते हैं इनके बारे में बताएंगे। सबसे पहले तो जॉइंट यानी जहाँ पर दो या दो से अधिक बोन आकर मिलती हैं, यानी जहाँ पर दो बोन मिलती हैं या दो से अधिक बोन आकर मिलती हैं, वहाँ पर यानी जहाँ पर जब वो मिलती हैं उसको जॉइंट या आर्टिकुलेशन कहा जाता है। तो दोस्तों जॉइंट क्या होता है, यानी जहाँ पर दो बोन मिलती हैं या दो से अधिक बोन मिलती हैं उसको जॉइंट कहा जाता है। और जॉइंट के कुछ टाइप्स होते हैं, तो उन टाइप्स के लिए हमने एक स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, आप इसको देख सकते हैं, स्क्रीन पर लगा हुआ है। तो इसमें सबसे पहला होता है फिक्स्ड जॉइंट, जिसको इमूवेबल जॉइंट भी कहा जाता है। और उसके बाद सेकंड वाला यानी क्या होता है, स्लाइटली मूवेबल जॉइंट, यानी जो आपका फिक्स्ड जॉइंट होता है इसके बारे में बताएंगे, आपका स्लाइटली मूवेबल जो जॉइंट होता है उसके बारे में बताएंगे, और फ्रीली मूवेबल यानी जिसको कहा जाता है साइनोवियल जॉइंट उसके बारे में बताएंगे। और जो आपका साइनोवियल जॉइंट होता है इसके कुछ अदर पार्ट्स होते हैं। देखिए बॉल एंड सॉकेट जॉइंट होता है इसका साइनोवियल जॉइंट का फर्स्ट पार्ट, और हिंज जॉइंट यानी जो कब्जे टाइप का जॉइंट होता है उसको हिंज जॉइंट कहा जाता है। ग्लाइडिंग जॉइंट होता है, डबल हिंज जॉइंट होता है, और उसके बाद सैडल जॉइंट हो गया और पिवट जॉइंट हो गया। तो ये आपके साइनोवियल जॉइंट के पार्ट्स हो गए और इनके बारे में थोड़ी थोड़ी सी आप थ्योरी को पढ़ लीजिए।
तो सबसे पहले बात करते हैं इमूवेबल जॉइंट क्या होता है, यानी इस प्रकार के जॉइंट को फिक्स्ड जॉइंट कहा जाता है। ये जॉइंट बिल्कुल मूव नहीं करते हैं, यानी जो आपके फिक्स्ड जॉइंट होते हैं ये बिल्कुल भी मूव नहीं करते हैं, यानी एक जगह पर अगर लगे हुए हैं तो बिल्कुल भी ये मूव नहीं करेंगे। जैसे आपका joint of skull and teeth, यानी जो टीथ और स्कल में जॉइंट होते हैं उनको इमूवेबल जॉइंट कहा जाता है। और उसके बाद बात करते हैं सेकंड वाला टाइप क्या है, स्लाइडली मूवेबल जॉइंट। यानी स्लाइडली मूवेबल जॉइंट क्या होते हैं, जो जॉइंट बहुत कम मूव करते हैं, यानी मूव तो करते हैं लेकिन बहुत कम मूव करते हैं। इनके बीच में कार्टिलेज भरा होता है, इनको स्लाइडली मूवेबल जॉइंट कहा जाता है। यानी जो आपका स्लाइडली मूवेबल जॉइंट होते हैं इनके बीच में कार्टिलेज भरा होता है। और ये आपके जॉइंट कहाँ पर होते हैं, जो वर्टिब्रे कॉलम होता है तो वहाँ पर उनके बीच में जो जगह होती है वहाँ पर कार्टिलेज भरा होता है और वह एक दूसरे पर थोड़ा थोड़ा सा स्लाइडली मूव करते रहते हैं। और थर्ड वाला पॉइंट है साइनोवियल जॉइंट, जिसको कहते हैं यह फ्रीली मूवेबल जॉइंट होता है। इस जॉइंट के बीच में एक फ्लूइड प्रेजेंट होता है, यानी जिसको साइनोवियल फ्लूइड कहा जाता है, और यह फ्रीली मूवेबल होते हैं जॉइंट, साइनोवियल जॉइंट। और साइनोवियल जॉइंट के कुछ पार्ट्स हैं, उनके बारे में बताते हैं। देखिए इसमें लिखा हुआ है टाइप ऑफ साइनोवियल जॉइंट, जिसमें पहली बात करते हैं यानी बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। यानी इस जॉइंट में एक बोन बॉल जैसी होती है, यानी जो बॉल होती है, गेंद होती है, उसके जैसी एक बोन दिखाई देती है, होती है। और उसके बाद दूसरी बोन जो होती है बस सॉकेट की तरह होती है, और दोनों एक दूसरे में फिट हो जाती हैं, जिसको कहा जाता है बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। ये आपका जॉइंट कहाँ पर होता है, जो शोल्डर होता है वहाँ पर यह जॉइंट प्रेजेंट होता है, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। और उसके बाद बात करते हैं सेकंड वाला टाइप है हिंज जॉइंट। हिंज जॉइंट क्या होता है, ये जॉइंट कब्जे टाइप के होते हैं और ये जॉइंट ओनली एक ही डायरेक्शन में मूव करते हैं। यानी एक ही डायरेक्शन का मतलब, यानी जो नी जॉइंट्स होता है, जो घुटने का जॉइंट होता है, ये आपका एक कब्जे टाइप का जॉइंट होता है और एक ही डायरेक्शन में ये मूव करते हैं। और उसके बाद ग्लाइडिंग जॉइंट क्या होते हैं, देखिए ग्लाइडिंग जॉइंट होते हैं, ये जॉइंट ऑल डायरेक्शन में फ्रीली मूव करते हैं। जैसे कार्पल हो गया, यानी अभी हमने प्रीवियस में बताया था कि कार्पल क्या होते हैं, मेटाकार्पल क्या होते हैं और टार्सल क्या होते हैं। तो दोस्तों जो कार्पल हो गए, टार्सल हो गए, इनमें जो जॉइंट प्रेजेंट होते हैं ये आपके ग्लाइडिंग जॉइंट प्रेजेंट होते हैं, ये ऑल डायरेक्शन में मूव करते हैं। और डबल हिंज जॉइंट क्या होते हैं, यानी ये जॉइंट टू डायरेक्शन में मूव करता है, जिसको डबल हिंज जॉइंट कहा जाता है, जिसमें आपका आता है मेटाकार्पल, फेलेंगेस इसके अंदर आ जाते हैं।
और फिफ्थ वाला पॉइंट है सैडल जॉइंट और सिक्स वाला है पिवोट जॉइंट। तो सैडल जॉइंट क्या होता है? इस प्रकार के जॉइंट में एक बोन दूसरे बोन पर फ्रीली ऑल डायरेक्शन में मूव करती है, जिसको सैडल जॉइंट कहते हैं। यानी इसमें क्या होता है, एक बोन होती है उस पर दूसरी बोन यानी लगी होती है, रखी होती है, और वह उस पर यानी ऑल डायरेक्शन में फ्रीली मूव करती है। इनके एग्जाम्पल हो गए metacarpal of thumb with carpal of the wrist, यानी जो थंब का मेटाकार्पल होता है वह रिस्ट के कार्पल से यानी ऐसे रखा होता है और फ्रीली मूव करता है। और उसके बाद पिवोट जॉइंट क्या होता है, इसमें एक रिंग जैसी बोन होती है और उसमें सिलेंड्रिकल शेप की बोन मूव करती है। एक रिंग जैसी मूव यानी बोन होगी, रिंग जैसा बना हुआ होगा बोन का, और उसके अंदर की तरफ जो है सिलेंड्रिकल बोन एक रखी होगी और वह बोन जो होती है उसमें मूव करती है और सिंगल एक्सेस पर मूव करती है, यानी एक तरफ ही मूव करेगी, तो उसको कहा जाता है पिवोट जॉइंट। तो दोस्तों आप इसको यानी खुद से आप अपना करके देख सकते हैं, हाथ को चलाकर देख सकते हैं, जिससे आपको पता लग जाएगा, प्रैक्टिकली आप देख सकते हैं। इसमें आपका फीमर हो गया, टिबिया हो गया, ये आपके पिवोट जॉइंट के अंदर आते हैं। तो दोस्तों जॉइंट क्या होते हैं, जॉइंट के क्या पार्ट्स होते हैं, उनके बारे में हमने बताया। फिर उसके बाद आपका एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है डिसऑर्डर ऑफ जॉइंट, यानी जॉइंट के कारण कौन-कौन से डिसऑर्डर हो जाते हैं, तो दोस्तों उसके बारे में बात करना है। तो सबसे पहले हमने लिखा है गठ, यानी जो आपका गठ होता है यानी गठिया होता है, जिसको हिंदी में गठिया कहा जाता है, तो यह आपका जॉइंट के कारण हो जाता है, यानी कोई जॉइंट में प्रॉब्लम हो जाती है तो आपकी गठिया यानी डिसीज़ हो जाती है, डिसऑर्डर हो जाता है। तो दोस्तों यह एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें जॉइंट में यूरिक एसिड जमा होने लगता है, यानी अगर कोई जॉइंट्स में प्रॉब्लम आ जाती है तो जिसके कारण जो होता है जॉइंट में यूरिक एसिड जमा होने लगता है, जिसके कारण बोन में दर्द होने लगता है, जिसको गठ कहा जाता है। और इसके क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं, देखिए जॉइंट बहुत ही मुलायम हो जाते हैं। जब किसी को गठिया हो जाता है तो उसके जॉइंट बहुत मुलायम हो जाते हैं, जॉइंट में सूजन आ जाएगी और लो ग्रेड फीवर रहता है, यानी हल्का हल्का फीवर भी रहता है। और उसके बाद सेकंड आपका डिसऑर्डर है जॉइंट डिसलोकेशन, यानी जॉइंट डिसलोकेशन वह कंडीशन है जिसमें बोन अपने स्थान से खिसक जाती है। बाई चांस कभी ऐसा होता है, कभी-कभी बोन जो होती है वह अपने स्थान से खिसक जाती है, तो जिसको कहा जाता है जॉइंट डिसलोकेशन। और इसके कारण क्या होते हैं, जैसे गंभीर झटका लग जाना या कोई गिर जाना या किसी प्रकार का ट्रॉमा हो जाना, तो दोस्तों इस कारण जॉइंट लोकेशन डिसऑर्डर हो जाता है। और इसके क्या-क्या सिम्टम्स हो होते हैं, देखिए जॉइंट्स में सूजन आ जाना, बहुत ज़्यादा पेन होना, ये आपके जॉइंट डिसलोकेशन के सिम्टम्स हो गए। और उसके बाद आपकी एक डिसीज़ है यानी डिसऑर्डर है आपका रेमेटाइड अर्थराइटिस। रेमेटाइड अर्थराइटिस क्या होता है? देखिए, रेमेटाइड अर्थराइटिस लंबे समय तक रहने वाली, धीरे-धीरे आगे बढ़ने वाली डिसीज़ होती है। इसमें जॉइंट में दर्द होगा, जॉइंट में स्वेलिंग हो जाएगी यानी सूजन हो जाएगी, ये आपकी होती है रेमेटाइड अर्थराइटिस। और इसके हमने यानी कॉज लिखे हैं, इटियोलॉजी जिसको कहते हैं। तो दोस्तों इसमें जेनेटिक कॉज भी हो सकते हैं, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर भी हो सकता है, कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर होते हैं और हार्मोनल चेंज के कारण भी ये आपका रेमेटाइड अर्थराइटिस डिसऑर्डर हो जाता है। और इसमें हमने क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन क्या लिखा है यानी सिम्टम्स क्या लिखे हैं, लक्षण क्या होते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें जॉइंट में पेन होगा, जॉइंट में स्वेलिंग हो जाएगी और जो आपके जॉइंट होंगे वह थोड़े से थोड़े थोड़े जो हैं रेडनेस आ जाएगी, उसमें रेड रेड हो जाएंगे। और उसके बाद नेक्स्ट वाला डिसऑर्डर है ऑस्टियोआर्थराइटिस। ऑस्टियोआर्थराइटिस क्या होता है? देखिए यह भी एक तरीके का आर्थराइटिस होता है। यह सबसे कॉमन यानी डिसीज़ या डिसऑर्डर होता है। सबसे ज़्यादा लोगों को ऑस्टियोआर्थराइटिस ही होता है। जब बोन के पास वाले जो प्रोटेक्टिव टिश्यू होते हैं, जैसे कार्टिलेज हो गया, साइनोवियल फ्लूइड हो गया, जब आपके प्रोटेक्टिव टिश्यू हैं उनका जब धीरे-धीरे एंड हो जाता है, जैसे कार्टिलेज हो गया, साइनोवियल फ्लूइड हो गया, ये धीरे-धीरे यानी समाप्त हो जाते हैं, एज के साथ साथ ये, ये कम होते रहते हैं। तो दोस्तों जब ये कम हो जाते हैं तब जॉइंट में पेन होने लगता है, जिसको कहा जाता है ऑस्टियोआर्थराइटिस। जो ओल्ड वुमेन एंड मेंस होते हैं उनको सबसे ज़्यादा ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है। और उसके बाद देखिए दोस्तों, जो इसकी इटियोलॉजी यानी इसके कॉसेस क्या होते हैं, कारण क्या होते हैं। जैसे कोई पास्ट इंजरी हो गई थी, यानी आप जब ओल्ड नहीं थे तब कोई इंजरी हो गई थी जिसके कारण कार्टिलेज में कोई इंजरी हो गई थी, लिगामेंट इंजरी हो गई थी, तो इस कारण आपका ऑस्टियोआर्थराइटिस हो सकता है। यह मेटाबॉलिक डिसऑर्डर के कारण भी होता है, यानी जो मेटाबॉलिक चेंजेस होते हैं हमारी बॉडी के अंदर उस कारण भी हो सकता है। ओबेसिटी यानी मोटापे के कारण, बैठने का तरीका सही ना होना, डायबिटीज़, पुअर डाइट हो गया और जेनेटिक रीज़न के कारण आपकी जो ऑस्टियोआर्थराइटिस है ये हो जाती है। और इसके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन क्या है, जॉइंट में पेन होगा, इन्फ्लामेशन हो जाएगी और उसके बाद साउंड ऑफ क्रैकिंग, यानी जब कोई उठेगा बैठेगा तो उसमें से हड्डियों की आवाज़ आती है। तो दोस्तों वही आपका यानी ये आपके यानी सिम्टम्स होते हैं। तो दोस्तों डिसऑर्डर ऑफ जॉइंट यानी जितने भी डिसऑर्डर आपके इंपॉर्टेंट हैं उनको हमने कवर किया, और जो भी आपके यानी जॉइंट के टाइप्स होते हैं उनको कवर किया, और आपका जो चैप्टर नंबर 4 है Osseous system ये पूरा कंप्लीट हो गया। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक।